Welcome student. तो आज हम ड्रॉ करेंगे ये दोनों क्वेश्चन। तो ये हमारा Basic Sketching के अंदर आता है। जब आप प्रैक्टिस कर रहे होते हो तो आप इस तरीके के क्वेश्चंस को ड्रॉ करते हो। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। पहले हम ये वाला क्वेश्चन ड्रॉ करेंगे, उसके बाद फिर हम ये क्वेश्चन ड्रॉ करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ से हम पहले ये 60 की लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके बाद ये हम 35 की ड्रॉ करेंगे। या फिर आप ये कर सकते हो कि आप एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हो 35 बाई 60 का। तो चलिए हम यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं। AutoCAD की इनिशियल सेटिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अगर आपको AutoCAD की इनिशियल सेटिंग करनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ऑब्जेक्ट लेयर सेलेक्ट करूँगा, then उसके बाद रेक्टेंगल पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे लाइक this. और देखिए फर्स्ट ब्रैकेट में आप हॉरिजेंटल डायमेंशन लिखेंगे और सेकंड ब्रैकेट में आप लिखेंगे वर्टिकल डायमेंशन। तो जो हमारी हॉरिजेंटल डायमेंशन है वो 35 की है। टैब का बटन प्रेस करेंगे ताकि आप नेक्स्ट ब्रैकेट में आ जाएं और आप यहाँ पर लिखेंगे 60 और एंटर कर देंगे। तो ये आपका पहला ब्रैकेट ड्रॉ हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये आपका पहला ब्रैकेट ड्रॉ हो चुका है। इसके बाद आप इसी ब्रैकेट को कॉपी भी कर सकते हो, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद कॉपी पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे। Then again यहाँ से इस, इस वाले एंड पर क्लिक करना है, then one and to, तो ये टू टाइम्स कॉपी हो जाएगा। फर्दर नहीं चाहिए तो एस्केप प्रेस कर देंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। और ये देखिएगा ये ब्रैकेट हमारे बीच वाले बन चुके हैं, जैसे कि ये। बट यहाँ पर आपकी डबल लाइंस आएंगी, वो इसलिए क्योंकि आपने इसको कॉपी किया है। अगर आपको इस तरीके से ड्रॉ नहीं करना तो मैं इसको अंडू कर देता हूँ। और इसके बाद आप यहाँ पर इसको आगे फर्दर ड्रॉ कर सकते हो by creating one by one. तो आप लाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप लाइन ड्रॉ करेंगे 35 की, एंटर कर देंगे। अगेन डाउनवर्ड डायरेक्शन में आप लिखेंगे 60, एंटर कर देंगे। Then again यहाँ से यहाँ क्लिक कर देंगे तो ये सेकंड ब्रैकेट बन जाएगा। उसके बाद फिर से लाइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर 35 की लाइन ड्रॉ करेंगे, then ऊपर की साइड 60 और उसके बाद फिर यहाँ से यहाँ मिला देंगे। तो ये दोनों ही तरीके हैं, आप इन दोनों में से किसी को भी फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ट्रायंगल बनाना है ऊपर की साइड, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये ट्रायंगल बनाना है। और ये वाली साइड हमें दी हुई है 24.74 की और एंगल दिया हुआ है 45। तो यहाँ पर आप लाइन पर क्लिक करेंगे, then इस एंड पॉइंट पर क्लिक करेंगे। अब आप इस डायरेक्शन में जाएंगे डायगनली, बट आपकी लाइन सिर्फ वर्टिकल जा रही है या फिर हॉरिजेंटल, तो आप F8 press करेंगे ताकि आपकी लाइन डायगनली जा पाए। और यहाँ पर हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है, इंक्लाइन लाइन, जो कि 24.74 लेंथ की है और 45 के एंगल पर है। बट अभी आपके पास एंगल का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है फीड करने का, तो आप शिफ्ट के साथ एट the rate press करेंगे यानी shift plus at the rate. तो आपके पास दोनों ऑप्शन आ जाएंगे, एक लेंथ का होगा और एक एंगल का। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, जहाँ पर 46.33 लिखा है, यहाँ पर आप डायमेंशन फीड करेंगे 24.74, ये हमें दी हुई थी। एंगल के ऑप्शन में जाने के लिए आप टैब का बटन प्रेस करेंगे तो ये अगले वाले ब्रैकेट में शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ पर आप लिखेंगे 45 और एंटर कर देंगे तो ये यहाँ पर आपकी ड्रॉ हो गई है लाइन। इसके बाद इस लाइन को आप यहाँ से नीचे की साइड यहाँ पर मिला देंगे तो ये भी ड्रॉ हो गया है। इसके बाद आप यहाँ जो कैपिटल ए लिखा है इसके साइड में एक छोटी सी एरो है, यहाँ पर आप लीनियर पर क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर, देन यहाँ पर, और ये डायमेंशन हमें 60 दी हुई थी। इसके बाद अगेन यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ और यहाँ, ये डायमेंशन हमें 35 दी हुई थी। आप ये बाकी की डायमेंशन भी इसी तरीके से दिखा सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर अलाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर, तो ये हमें दिया हुआ है 24.74। तो इसके बाद आप यहाँ पर छोटी एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एंगुलर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उन दो लाइंस को क्लिक करना है जिनके बीच में आपको एंगल मेजर करना है। तो ये फर्स्ट लाइन ये है और सेकंड लाइन ये है, तो ये आपका एंगल आ गया यहाँ पर। इसको आप कितना भी आगे और कितना भी पीछे शो कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। मैं इसको यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ लाइक दिस, तो ये आपका एंगल ड्रॉ हो गया है। इसके बाद आपको नीचे की साइड यहाँ पर 35 की लाइन ड्रॉ करनी है विद एन एंगल ऑफ 60। तो यहाँ पर हमने लाइन पर क्लिक किया और यहाँ पर इस एंड पर, और नीचे की साइड हमें ड्रॉ करनी है तो शिफ्ट के साथ एट द रेट, ताकि एंगल का ऑप्शन आ जाए। लेंथ हमें 35 दी हुई है और टैब का बटन प्रेस करेंगे ताकि हम एंगल का ऑप्शन में आ जाए। लेकिन यहाँ पर हम एंगल 60 नहीं लिखेंगे बल्कि माइनस सिक्सटी लिखेंगे, वो इसलिए क्योंकि एंगल हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करना है, यानी रेफरेंस लाइन से नीचे की साइड मेजर करना है। तो ये हमारी यहाँ पर रेफरेंस लाइन होती है, इससे नीचे की साइड हमें ड्रॉ करना है, तो इसलिए हमने माइनस सिक्सटी लिखा और एंटर कर देंगे तो ये लाइन यहाँ पर ड्रॉ हो जाएगी। इसके बाद यहाँ से आप इसको यहाँ मिला देंगे। फर्दर लाइन नहीं चाहिए तो आप इस स्केप का बटन प्रेस करेंगे ताकि ये लाइन कमांड कैंसिल हो जाए। इसके बाद आप एंगल पर क्लिक करेंगे, इन दो लाइंस के बीच में आप एंगल शो कर सकते हैं लाइक दिस। तो ये रहा आपका 60 का एंगल। अगेन यहाँ पर क्लिक करेंगे और लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक ये आपका 35, जैसे कि क्वेश्चन में दिया हुआ था। ये फर्स्ट क्वेश्चन हमने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन के लिए अगेन ये जो लेआउट है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ। आप ग्रीन सेलेक्टर से सिलेक्ट कर सकते हैं तो यही ब्रैकेट सिलेक्ट होगा, और आप चाहें तो पूरे को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। कॉपी। इसके बाद यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन के लिए मैं दूसरी लेआउट तैयार कर रहा हूँ, ये देखिएगा। और ये जो क्वेश्चन है इसको मैं हटा देता हूँ ताकि हम यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन ड्रॉ कर पाए। तो सेकंड क्वेश्चन में हमें ये ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले सर्किल ड्रॉ करेंगे आउटसाइड वाले। ये देखिएगा पहला सर्किल ये है, जिसका हमें डायमीटर दिया हुआ है 40। इस साइड में हमारा ये आउटर सर्किल ये वाला है जिसका डायमीटर हमें 20 दिया हुआ है, और बीच में हमारे ये छोटे सर्किल है यहाँ पर और यहाँ पर, और इन दोनों सर्किल के बीच की डिस्टेंस जो है वो 60 है। तो चलिए हम सबसे पहले ये बड़ा वाला सर्किल ड्रॉ कर लेते हैं। आपको डायरेक्टली सर्किल पर क्लिक नहीं करना है, आपको ये छोटी सी एरो दिख रही होगी सर्किल के नीचे, यहाँ पर क्लिक करना है और चूज़ करना है आपको कि रेडियस के थ्रू बनाना है या डायमीटर। हमें क्वेश्चन में डायमीटर के थ्रू दिया हुआ है तो हम डायमीटर वाले पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करोगे और डायमीटर हमें दिया हुआ है 40, 40 लिखकर आप यहाँ एंटर कर दोगे तो ये 40 डायमीटर का आपका सर्किल ड्रॉ हो चुका है, जैसे कि ये क्वेश्चन में दिया हुआ था 40 डायमीटर। इसके बाद इसके सेंटर से यहाँ पर दूसरा सर्किल हमें ड्रॉ करना है 20 डायमीटर का, तो ये डिस्टेंस हमारी 60 है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस। तो मैं लाइन पर क्लिक करूँगा और यहाँ सेंटर पर क्लिक करेंगे और इसके बाद इस डायरेक्शन में आप 60 की लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए लाइन थोड़ी सी टेढ़ी हो जा रही है, तो आप यहाँ पर F8 press करेंगे ताकि एग्जैक्ट हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ हो पाए। डायमेंशन फीड करेंगे 60, एंटर कर देंगे तो ये हमारे 60 डिस्टेंस है। इसके बाद अगेन आप यहाँ पर डायमीटर वाले सर्किल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप एक सर्किल ड्रॉ करेंगे जिसका डायमीटर हमें 20 दिया हुआ था, तो ये हमने ड्रॉ कर दिया है। इसके बाद आपको ये अंदर वाले सर्किल ड्रॉ करने हैं, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे इसकी रेडियस दी हुई है 10 और इधर की रेडियस दी हुई है 5। तो अगेन आप यहाँ सेंटर से एक सर्किल ड्रॉ करेंगे, बट इस टाइम आपको रेडियस के थ्रू ड्रॉ करना है क्योंकि क्वेश्चन में रेडियस दी हुई है। यहाँ क्लिक करेंगे और इसको रेडियस फीड करेंगे 10, तो ये 10 रेडियस का ड्रॉ हो गया है। अगेन आप सेम चीज़ रिपीट करेंगे इस एंड पर, but this time is radius 5, तो ये एंटर कर देंगे। तो ये हमारा ड्रॉ हो गया है यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद हमें ये मिडिल लाइन नहीं चाहिए तो आप इसको डिलीट कर देंगे। ये मिडिल लाइन सिर्फ हमने रेफरेंस के लिए ड्रॉ की थी ताकि हम इन दोनों सर्किल को 60 की डिस्टेंस पर ड्रॉ कर पाए, तो ये मैंने डिलीट कर दिया है। इसके बाद आप लाइन पर क्लिक करेंगे। लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको कर्सर इस छोटे सर्किल पर लेकर आना है, शिफ्ट का बटन प्रेस करके रखना है और माउस में राइट क्लिक करना है, तो आपको ये एक लिस्ट मिल जाएगी जिसमें आपको टेंजेंट सिलेक्ट करना है और उसके बाद आप इस छोटे सर्किल पर क्लिक कर दीजिएगा तो ऑटोमेटिकली वो टेंजेंट पर सेट हो जाएगी। बट ये बड़े सर्किल पर क्लिक करने से पहले अगेन वही स्टेप आपको रिपीट करना है। कर्सर को यहाँ बड़े सर्किल तक लेकर आना है, शिफ्ट का बटन दबाकर रखेंगे और राइट क्लिक करेंगे माउस पर, तो ये अगेन आपको टेंजेंट सिलेक्ट करना है और इस बड़े सर्किल पर फिर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इस लाइन को ये दोनों साइड से टेंजेंट बना देगा। सेम चीज़ आपको नीचे भी रिपीट करनी है, तो अगेन आप लाइन पर क्लिक करेंगे, इस बड़े सर्किल पर लाकर आप शिफ्ट का बटन दबाकर रखेंगे और माउस में राइट क्लिक करेंगे, टेंजेंट, देन अगेन इस सर्किल पर क्लिक कर देंगे। देन उसी चीज़ को आप फिर से रिपीट करेंगे, यहाँ पर शिफ्ट का बटन दबाकर रखेंगे, राइट क्लिक, टेंजेंट और आप छोटे सर्किल पर क्लिक कर देंगे लाइक दिस।
तो ये टेंजेंट सेट हो गई है। इसके बाद आपको ये ये जो पोर्शन है सर्किल का, ये वाला, ये हमें नहीं चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर कोई भी सर्किल नहीं है और इसी तरीके से यहाँ पर भी। तो हम यहाँ से इस पोर्शन को हटा देंगे, यानी कि ट्रिम कर देंगे। तो ट्रिम करने के लिए जो कमांड होती है वो है टी आर I am, यानी आपको ट्रिम लिखना है और दो बार एंटर प्रेस करना है। दो बार एंटर प्रेस करने के बाद आप जहाँ जहाँ क्लिक करेंगे वहाँ से वो पोर्शन डिलीट हो जाएगा और रिमूव हो जाएगा। देखिएगा मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये हट जाएगा यहाँ से यहाँ तक, और ये यहाँ पर क्लिक करने से भी ये हट जाएगा। इसके बाद आप एस्केप प्रेस करेंगे ट्रिम कमांड को कैंसिल करने के लिए। ये देखिएगा अब आपका ऑब्जेक्ट बिल्कुल वैसा ही बन गया है जैसे यहाँ पर दिया हुआ है। अब आपको सिर्फ इसमें डायमेंशन शो करनी है। तो सबसे पहले हम सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस दिखा देते हैं। उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे लीनियर पर, और ये देखिएगा माउस को जब जैसे ही आप सेंटर पर लेकर आओगे तो वही आपको नोटिफिकेशन दिखा देगा कि आप सर्किल के सेंटर पर हैं। यहाँ क्लिक करेंगे, देन सेकंड यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद नीचे की साइड आपको यहाँ पर डायमेंशन दिखानी है 60। इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे डायामीटर पर, ये देखिएगा यहाँ डायामीटर है, और बड़े सर्किल पर आप क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर कहीं भी डायमीटर दिखा सकते हैं। ये देखिएगा 40। अगेन आप फिर से डायमीटर पर क्लिक करेंगे और इस आउटर सर्किल पर क्लिक करेंगे छोटे वाले, और ये यहाँ पर डायमीटर आ जाएगा आपका 20, जैसे कि क्वेश्चन में दिया हुआ था। बट ये जो मिडिल वाला जो सर्किल है ये आपको रेडियस के थ्रू दिया हुआ था, तो आप चाहें तो यहाँ पर रेडियस के थ्रू शो कर सकते हैं। ये देखिएगा रेडियस का ऑप्शन है, यहाँ क्लिक करेंगे और अंदर वाले सर्किल पर क्लिक करेंगे तो ये क्वेश्चन में आपको दिया हुआ था 10 का, और अगेन फिर से रेडियस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये आपको दिया हुआ था 5 का। तो ये देखिए आपके दोनों क्वेश्चंस बिल्कुल उसी तरीके से ड्रॉ हो गए हैं जैसे कि यहाँ पर दिए हुए थे। तो ये देखिएगा आपका जो क्वेश्चन है बिल्कुल वैसा ही ड्रॉ हो गया है जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ था। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.